हमने Afghanistan में बढ़ती हुई आतंकवादी हिंसा पर अपनी गंभीर चिंता व्यक्त की है। इन हमलों से ये पता चलता है कि आज भी आतंकवादियों को सुरक्षित शरणगाह और समर्थन देने वाले तत्व मौजूद हैं। मैं और विदेश मंत्री Tillerson इस बात पर सहमत थे कि हमें मिलकर ये सुनिश्चित करना होगा कि कोई भी देश आतंकवादियों को सुरक्षित शरणगाह उपलब्ध न करा पाए और जो देश आतंकवादियों को समर्थन देते हैं या आतंकवाद का प्रयोग करते हैं उन्हें जिम्मेदार ठहराया जाए। हम इस बात पर भी सहमत थे कि Pakistan को उनके यहाँ स्थापित आतंकवादी संगठनों की सुरक्षित शरणगाहों को खत्म करने के लिए तुरंत कदम उठाने चाहिए। हमारा ऐसा विश्वास है कि राष्ट्रपति ट्रंप की नई रणनीति तभी सफल हो सकती है जब Pakistan बिना किसी भेदभाव के सभी आतंकवादी संगठनों के खिलाफ प्रभावी कार्यवाही करे। भारत Afghanistan की सरकार और अमेरिका सहित अंतर्राष्ट्रीय समुदाय के साथ मिलकर एक सुरक्षित, स्थायी, प्रगतिशील, शांतिपूर्ण और लोकतांत्रिक Afghanistan के लिए प्रतिबद्ध है। हमने शीघ्र ही भारत अमेरिका Afghanistan त्रिपक्षीय बैठक के आयोजन पर भी अपनी सहमति दे दी है। हमने घरेलू और अंतर्राष्ट्रीय आतंकवादी संगठनों या व्यक्तियों के संबंध में बनाए गए नए द्विपक्षीय तंत्र की पहली बैठक को भारत में दिसंबर में आयोजित करने का भी निर्णय लिया है।